राम को हम नहीं मानते हैं, वो आदमी नहीं था, कालपनी था है वो, कालपनी इपर करके दोस्तों हिंदुस्तान आवाम पार्टी मोर्चा के नेता जीतन राम माझी जो आज बीजेपी के साथ गणबंधन करके बिहार में सरकार बना हुए हैं आप सोसल मीडिया में बीजेपी के हिंदुत और प्रधान मंत्री मोदिक के हिंदुत पर भी सवाल खड़े कर रहा है क्योंकि यह जीतन राम माझी बीजेपी के साथ गणबंधन करके बिहार में अपनी सरकार चला रहे हैं वीडियो में आप सुन सकते हैं जीता राम मांजी कैसे भगवान प्रभुसरी राम को कालपनिक और भगवान प्रभुसरी राम भगवान नहीं है ऐसा कहते हुए सुने जा सकते हैं आई ये दोस्तों वीडियो को आगे देखते हैं तो दोस्तों आपने देखा कैसे जीता राम मांजी भगवान प्रभुसरी राम कोई भगवान नहीं है। प्रभू स्री राम को कालपिनिक बता रहे हैं और वहाँ भगवान नहीं है ऐसा बोल रहे हैं दरसल दोस्तों आपकी जानकारी की बता दें यह वीडियो साल 2021 का है लेकिन आज तब वारल हुआ जब जीतन राम मांजी बीजेपी के साथ कड़बंधन करके बिहार में सरकार बन गया दोस्तों फोटो में आप गोर करें तो जीतन राम मांजी भगवान प्रभू स्री राम के मंदिर के अंदर तो गए लेकिन स्री राम के पास भी नहीं पहुंच पाए जिसके बाद तमाम सोसल मीडिया यूजर्स प्रधान मंत्री मोदी और जीतन राम मांजी पर जम कर प्रती पटेल लिखते हैं ये हैं मांजी जी जो कल तक कह रहे थे राम को हम नहीं मांदे राम कालपनिक हैं राम भगवान नहीं हैं लेकिन चुनावी मजबूरी में मोदी जी के कहने पर राम मंदिर पहुंच गए लेकिन उसमें भी वहां तक नहीं पहुंच पाए जहां तक बाकी लोग पहुंशते हैं कामीडें राजी उनिगम लिखते हैं मोदी जी और उनके साथियों का राम के प्रती अपमान देखिए मतलब इनके साथ ही कुछ भी बोलेंगे तो चलित ये है कि मोदी एंड पार्टी राम विरोधी है बस ये बेकूब बनाकर राम के नाम से सत्ता चाहते हैं इनका राम से कोई लेना देना नहीं है